अमारिका और बिटेन मिलकार पुतिन के खिलाब बड़ी साजिश रच रहें जिस तरह से हिरोशिम और नागसाथी में परमाडू बम गिराकर अमारिका ने दूसरा विश्वियूद खत्म कर दिया था पुतिन को डर है कि यूकरेन के जुन खत्म करने के लिए अमारिका दुबारा परमाडू साजिश रच सफ़ता है मॉसको में खत्रे का साइरन क्यों बज़ रहा है? क्या मॉसको पर बहुत बड़ा हमला होने वाला है? क्या मॉसको पर परमाडू हमला होने वाला है? मॉसको में रेडियेशन का खौफ क्यों पसरा है? क्या मॉसको के धर्दी और आस्मान परमाडू बम के शोलों से जलने वाली है? क्या मॉसको परमाडू हमले के हाटरे का ये अनांस्मेंट क्यों सुना गया? क्या मॉसको परमाडू हमले के वाला है? क्या मॉसको परमाडू हमले के शोलों से जलने वाला है? क्या मॉसको परमाडू बम का मास्टर कंट्रोल सेंटर है। जहां रूस के सभी परमाडू बमों का बटन है। अब मॉसको पर मंडराते खौफ की दूसरी तस्वीर देखें। इंदिनो क्रेमलीन की सरक्षा ऐसे हो रही है। चार हजार से अधिक कमांडो की नज़र 24-7 क्रेमलीन पर है। आस्मान से नजर गड़ाए इन कमांडो ने मॉसको की सुरक्षा चाक जौबंद कर रखी है। मॉसको में इतनी तैनाती से कई सवाल खड़े हो गएंगे। क्या मॉसको हमलेक डर से डरा हुआ है। क्या क्रेमलीन की दिवारों में हमले का ख़व समा गया है। क्या मॉसको पर बहुत बड़े अटैक का ख़तरा मंदरा रहा है। क्या मॉसको की पावर सेंटर में मोचूद प्रेजिदेंट पोतें पर परमानू हमला हुने वाला है। प्रेजिदेंट रसीशके फेडराथ़ी व्लादीमिर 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 पुदिन आखिर मोसको के चपे-चपे में एमर्जेंसी सायरेन क्या बज रहा है। सड़क, गली, मोहला, अस्पताल, बम शेल्टर, सेनर के ठिकाने, ट्रेमले, मोसको में पूरब से पश्चिम तक, उत्तर से लेकर दक्षन तक हमले का खौफ पसरा है। पुदिन के सबसे मजबूत गिले में खौन खराबे का कुलाहल मचा हुआ हुआ है। मोसको का सबसे बड़ा डर उस वक्त पुरी दुनिया में सामने आ गया जब ये खबर आई कि पुतिन मोसको में बहुत बड़ा बम शेल्टर बनवा रहे है। पुतिन ने लोगों को बम के हमलों से बचाने के लिए एक बम शेल्टर बनाने का आदेश दे दिया है। इस खबर के बाहर आने के बाद मोसको के मोसको सेंट्रल क्लिनिकल हॉस्पिटल की दस्वीरें पुरी दुनियो में ट्रेंड करने लगी। ग्रूस के मीडिया ने दावा किया है कि नए बम शेल्टर को मॉसको के इसी मॉसको सेंट्रल क्लिनिकल हॉस्पिटल में बनाया जा रहा है। इस दावे के सामने आने के बाद नीटो की खुप्य एजन्सियां सुपर अलाउट हो गई हैं। सब के नजर मॉसको के इस बड़े अस्पिटाल पर आकर ठहर गई है। मॉसको सेंट्रल क्लिनिकल हॉस्पिटल के लोकेशन को अमेरिका के पैंटागॉन के एक बड़े स्क्रीन पर देखा जा रहा है। इस अस्पिटाल का नाम और यहाँ चल रहा बमशेल्टर बनाने का काम ब्रिटन के घर घर में देखा जा रहा है। कीव की स्पेशल टीम मॉसको सेंट्रल क्लिनिकल हॉस्पिटल में बन रहे बमशेल्टर के खुफिय जानकारी जुटाने में लगी हुई है। वज़ा है मॉस्को सेंट्रल क्लिनिकल हॉस्पिटल में बन रहा वी वी आईपी बंड शल्टर रूस की मीडिया का दावा है कि यहां बन रहे बंड शल्टर में ना सिर्फ सेंकरों लोगों के छिपने के च्छमता होगी बलकि ये उन्हें परमाणों हमले से भी बचाएगा दावे के मुटाबक इस बंड शल्टर को मॉस्को के वी वी आईपीज और सेना के बड़े अधिकारियों के लिए बनाया जा रहा है पुतिन मॉस्को पर हुए ड्रोन हमलों के बाद से ही ऐलोर्ट है पश्चमी मीडिया का दावा तो ये भी है कि मॉस्को पर बड़ा हमला हो सकता है ऐसे में पुतिन ने मॉस्को के इस बड़े अस्पताल में बंड शल्टर बनाने के आदेश दिये दावा किया गया कि इस साल के आखिर तक बंग शेल्टर पुरी तरह से बन कर तैयार हो जाएगा। रूस की मीडिया के मताबिक मौस्कों में बन रहे इस वी वी आईपी बंगर के लागत करीब साड़ें करोड रुपए है। इस बंग शेल्टर को आठ सो लोगों की छिपने के लिए डिजाइन किया जाएगा। इसमें काई एंट्रिगे, एक एमर्जेंसी गेट और एक वेंटिलेशन सिस्टम होगा। दावे के मुताबिक पोतेन ऐसा इसलिए कर रहे हैं कि मॉस्कों पर अगर हमला हुआ तो रूस की सेनद सीनियर अपसर सुरक्षित रह सके। क्योंकि इसी अस्पताल में उनका इलाज होता है। तो रूस में खास बम शेल्टर बनाने के पीछे पोतेन का मकसद मॉस्कों में हुए हालिया ड्रोन हमलों को माना जा रहा है। और जिसके बाद रूस की सेना पूरी तरह से अलर्ट मूड पर है। इस खास बम शेल्टर को बनाने की सबसे बड़ी बजा हाल ही में मॉस्कों पर हुए सबसे बड़े ड्रोन अटाक को माना जा रहा है। मॉस्कों के आस्मान में एक साथ दुश्मन के कई ड्रोन बंडराने लगे। सभी ड्रोन का निशाना रूस की राजधानी था। सबी ड्रोन मॉस्को की ओर बढ़ रहे थे लेकिन रूस का एर डिफेंस सिस्टम हरकत में आया और ड्रोन से हुआ हमला बे असर हो गया। मॉस्को में ड्रोन हमला हुआ। पुतन के सरकारी आवास से सिर्फ 10 मिनट की दूरी पर ड्रोन से हमला हुआ। 30 मई 2023 सुभा चार बच कर 20 मिनट मॉस्को का आसमान दहल उठा। हमले के बाद 10 मिनट तक पूरा मॉस्को ठहर गया। विसफोर्ट सुन जो जहां था वहीं दुबग गया। मॉस्को में लगे पैंट से एर डिफेंस सुपर एक्टिव हो गये। एक एक पर मॉस्को देहलाने आए सभी हमलावा ड्रोन गिरा दिया गये। पहला ड्रोन हमला दूस्रा ड्रोन हमला दीसरा ड्रोन हमला चौत्था ड्रोन हमला ये चार तस्वीरें तो सर्फ बान भी भर हैं। रूस पर अब तक का सबसे बड़ा ड्रोन हमला हुआ, मॉस्को पर इससे पहले कभी इतना बड़ा हमला नहीं हुआ रूस के रक्षा मंत्राले के मताबिक वासको में आठ ड्रोन को साइथ, जिसमें से तीन ड्रोन को रास्ते में ही भटका दिया गये, वही पांच ड्रोन को मार गिराया गया रूस की मीडिया को मुताबिक हमला वड्रोन काफे अधिक दादाद में थी दावे के मताबिक इस हमले में तीस से अधिक ड्रोन हिस्सा ले रहे थे, वहीं एक ड्रोन में उसोवो गाउं के पास एक विसपोर्ट हुआ, जो पुतन के सरकारी आवास नोवो ओगारियोवो से केवल दस मिनट के दूरी पर है, अब तक युकरेन में रूस की बंबारी द दिखती थी, बरबाद होता पक्मूत दिखता था, शोलों से देहलता सोलेदार दिखता था, जहन्नुम बना मारियोपूल दिखता था, लेकिन अब रूस के अंदर विसपोर्ट की दस्वीरे दिखने लगी है, रूस में खुसकर हो रहे हमले दिख रहे हैं, रूस के राश रूस के अंदर ऐसा हमला होगा, इस से पहले किसने देखा था, रूस जैसे ताकतवर देश मनुसकर कोई उसके हथियार की फ्राक्टरे में आग लगा देगा, ऐसी तस्वीर कब दिखे थी रूस की निकलर होर्स को बेलकराद से अपने परमाणू हथियारों को हटाना पड़ेगा, ऐसी कल्पना किसी ने भी नहीं की थी, बॉसको में ड्रोन से अटाक होगा, क्रेमलिन पर हमले की हिमाकत होगी, ये नामुंकिन जैसा था, ऐसा दावा किया जा रहा है कि रूस पर बड़े हमले का खत्रा मंडरा रहा है, इसे लेकर छे बड़ी और ठोस वजहें पेश की गई हैं, वज़ा नमबर एक, मॉसको में ड्रोन अटाक और उस से पहले क्रेमलिन पर दो ड्रोन से डारेक्ट अटाक, रूस ने दावा किया कि दोनों ड्रोन को मार गिराया गया, इसको पर कभी भी हमला हो सकता है, वज़ा नमबर तीन, युक्रेम की राजधानी कीव से 800 किलोमेटर दूर रूस का राया जान मिलिटरी बेस पर हमला हो चुका है, वज़ा नमबर चार, कीव से 800 किलोमेटर दूर रूस के कुसरक एर फील्ड पर ड्रोन अटाक हो चुका है वज़ा नमबर पांच यूक्रेन तिराजधानी कीव से 1090 किलोमेटर दूर रूस का सारा तोवा मिलिटरी बेस पर हमला हुआ है जहां रूस के परमाणों बम होने का दावा किया जाता है क्योंकि सारा तोवा में ही रूस का एंगिलस एर बेस है एंगिलस एर बेस पर हमला कर यूक्रेन ने रूस के दो नुकलर बॉमर को नुकसान पहुँचाया है वज़ा नमबर छे दावा किया जा रहा है कि रूस के अंदर यूक्रेन की स्पेशल फोर्स पहुँच गई है अगर ये दावे सच साबित हुए तो रूस पर बहुत बड़ा खत्रम अंडरा रहा है अगर रूस के अंदर यूक्रेन की स्पेशल फोर्स के अंडरकावर फाइटर के मौजूद होने का दावा सच साबित हुआ तो रूस में आत्म खाती हमलों की आशंका पढ़ गई है क्योंकि यूक्रेन के स्पेशल फोर्स को अमेरिका की सी और ब्रिटन के S.A.S. कमांडो ट्रेंड कर चुके है जेलिंस्की के कमांडो ब्रिटन में रहकर स्पेशल ट्रेनिंग लिये हुए है यही वज़ा है पटन की टेंशन बढ़ गई है रूस की स्पेशल फोर्स, स्पेट्सनाद्स, अलर्ट, साथ ही साथ रूस के निकलर बॉमर खत्रे में है अगर यह अंदेशा सत्साबित हुआ तो रूस के सेन्याडो पर ऐसे ही बारूद की आग धदकने लगेगी यही वज़ा है कि अब पुतिन मौसकों के सबसे बड़े अस्पताल में ऐसा बंख शल्टर बनवा रहे हैं जो परमाणू हमले के दौरान भी मौसकों में रहने वालों की रक्षा करेगा पुतिन ने से पहले अक्तूबर दो हजार पाईस में पूरे रूस में बंख शल्टर को अपड्रेट करने के आदेश दिये थे तो रूस में सिर्फ नए बंख शल्टर ही नहीं बनाये जा रहे हैं पुतिन के आदेश के बाद सोव्यत दौर के उन बंकरों की मरंमत का काम शुरू हो गया जो बरसों से बंख पड़े हैं रूस के तहखानों पर ताला जड़ा था लेकिन अब सभी बंकरों के अपग्रेड करने का काम पूरा हो गया है यहां तक कि तीन दश्कों से अधिक वक्त से बंख सुरंगे खुल गई हैं निरिक्शन और मरंमत का काम पूरा हो गया है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि सिर्फ मॉस्कों में ही कम से कम साथ बंख शल्टरों को इस्तमाल के लिए तायार कर दिया गया है यह शल्टर मॉस्कों के पाताल में बसे एक ऐसे नगर में है जहां गुप अंधेरा पसरा रहता है एक ऐसा अभेद किला जिसकी गुफाओं का अंध जल्दी नहीं मिलता बंकरों की एक ऐसी भूल भुलाया जहां दुनिया के किसी भी देश के स्पेशल फोर्स भी चकमा खा जाए जिधर देखो उधर अंधकार सन्नाटा और उस सन्नाटे को चीरती सौ फिस्दी बचाओं की गैरंटी पैंटागॉन की ख़़ए रिपोर्ट में दावा किया गया है कि मॉस्कों में धर्दी के नीचे करीब 19 किलोमेटर लंबी भुमीगद सुरंगों का जाल है 17 किलोमेटर लंबी एक खास सुरंग क्रेमलिन से जुड़ी है ये मॉस्कों में जमीन में सैंक्रो मीटर की यहराई में मौझूद बच्चा जाल है जिसे पुतिन का पाताल लोग कहा जाता है एक ऐसा लोग जो अमेरिका के परमाणू हमलों से भी महफूस है इन ही सुरंगों के रास्ते पुतिन को उनके खास परमाणू बंकर तक पहुँचाया जा सकता है दाव किया जाता है कि पुतिन का बंकर इतना मजबूत है कि उस पर परमाणू बं कभी असर नहीं होगा